नमस्कार मित्रों, आप सभी का फिर से एक बार हार्दिक स्वागत है Satya Dharm Gyan YouTube channel पर। दोस्तों, आज हम आप लोगों को एक ऐसी मुद्रा के बारे में बताने जा रहे हैं जिसे अगर आप कर लेते हैं तो जो कोई भी इंसान आपसे नाराज हो गया है, आपसे रूठ गया है, आपको छोड़कर के किसी तीसरे के पास जा रहा है, आप उसे बहुत ज्यादा प्रेम करते हैं लेकिन वह आपके प्रेम को समझ नहीं पा रहा है, वजह कोई भी हो, बात कितनी भी बड़ी हो, गलती किसी की भी हो, अगर आप किसी से अत्यधिक प्रेम करते हैं, आपका प्रेम उसके लिए पवित्र है, किसी को आप सच्चे दिल से प्यार करते हैं तो उसके लिए यह उपाय कर लीजिए। दोस्तों, जिस तरह से आपको वीडियो में दिखाई जा रही है, इसे वकक्ष मुद्रा कहते हैं। इसे करने के बाद जो भी सामने वाला इंसान है, जिसे भी आप चाहते हैं या जिसके साथ भी आप अपना रिश्ता सुधारना चाहते हैं, वह आपकी तरफ बड़ी ही तेजी से आकर्षित होगा और आपसे रूठ गया है तो खुद आपको मनाएगा, आपसे माफी मांगेगा। यह बहुत ही शक्तिशाली उपाय है। इसे करके आप अपने जीवन को खुशहाल बना सकते हैं। जिसे भी आप चाहते हैं, जिसे भी अपने करीब रखना चाहते हैं, हमेशा के लिए उसे रख सकते हैं। दोस्तों, यह इतना सरल उपाय है कि इसे कोई भी बड़ी आसानी के साथ कर सकता है। यह एक तरह से vashikaran की तरह काम करता है। स्त्री पुरुष कोई भी इस उपाय को कर सकता है। बस आपको सच्ची श्रद्धा और पूरी विश्वास के साथ उपाय करना है और सही इंटेंशन से करना है। तो पूरी विधि जानने के लिए वीडियो में अंत तक जरूर बने रहिए और ध्यान से सुनते रहिए। मित्रों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिए। और अगर आप हमसे अपना कुंडली दिखाना चाहते हैं या अपने प्यार के बारे में कुछ पूछना चाहते हैं या किसी समस्या का समाधान पाना चाहते हैं तो वीडियो के अंदर और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको हमारा नंबर मिल जाएगा। आप दो सौ रुपए की फीस देकर के डायरेक्ट फोन कॉल के थ्रू हमसे परामर्श ले सकते हैं। तो आइए अब सीधा उपाय की तरफ आगे बढ़ते हैं और जानते हैं कि आपको कौन सा उपाय करना है। दोस्तों, इस उपाय को आप मंगलवार, बुधवार और गुरुवार में से किसी एक दिन कर सकते हैं। उपाय शुरू करने से पहले आपको स्नान आदि से निवृत्त होकर के स्वच्छ हो जाना है। अगर आप स्नान नहीं कर सकते तो आप अपना हाथ पैर धो करके भी स्वच्छ हो सकते हैं। इसके बाद आपको एक स्थान पर कोई भी आसन, कपड़ा बिछा करके पालती लगा करके बैठ जाना है। आपको किसी भी प्रकार की कोई सामग्री नहीं लेनी है, कोई भी सामग्री नहीं लगेगी। आपको क्या करना है, जिस प्रकार से वीडियो में मुद्रा दिखाई गई है, दोनों उंगलियां नीचे की ओर जिस तरह से दिखाई गई है, ऐसा आपको अपने सीधे हाथ से ही करना है। और आपका जो उल्टा हाथ है, जो लेफ्ट हैंड है, उसे आपको अपने घुटने पर रखना है, यानी जो आपके उल्टे पैर का घुटना है उस पर आपको अपने उल्टे हाथ को रखना है।
और जो सीधा हाथ है उससे यह मुद्रा बनानी है। दोस्तों, इस मुद्रा का अर्थ है एक उंगली दूसरे उंगली को बांध रही है और इसी को वकक्ष मुद्रा कहते हैं। आपको क्या करना है, इस मुद्रा को बनाने के बाद अपनी आंखें बंद करनी है और अपनी सामने की तरफ लानी है। बिल्कुल आपकी माथे की तरफ, आपकी आंखों के सामने आपका सीधा हाथ होना चाहिए। इसके बाद आपको उस इंसान को सोचना है, उस इंसान को याद करना है जिसके लिए आप यह उपाय कर रहे हैं, जिसको भी आप अपनी तरफ आकर्षित करना चाहते हैं या जिससे भी आप अपना संबंध सुधारना चाहते हैं, उसे अच्छे से सोचना है, याद करना है। जब वह आपके मन मस्तिष्क में आ जाएगा तब आपको एक मंत्र का उच्चारण करना है, आंखें नहीं खोलनी है। मंत्र को आपको पहले ही याद कर लेना है। बहुत ही सरल सा मंत्र है, ध्यान से सुन लीजिए। ओम इंग अमुक संग, ओम इंग अमुक संग। अमुक के स्थान पर उस व्यक्ति का नाम लेना है जिसके लिए आप इसे कर रहे हैं। दोस्तों, मंत्र आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है, आप अच्छे से देखकर समझ लीजिए, क्योंकि बोलने में आपको समझ नहीं आ रही होगी, लेकिन आप देख करके इसे अच्छे से समझ सकते हैं। मंत्र आपको 11 बार बोलना है। इसके बाद आपको अपनी आंखें खोलनी है और अपने हाथों की मुद्रा भी खोल लेनी है और एक बार अपने सीधे पैर की घुटने से चला देना है। उसके बाद आपको उस स्थान से खड़े हो जाना है और थोड़ा सा जल ग्रहण करना है, यानी 2-3 घुट पानी पी लेना है। दोस्तों, इतना उपाय करने के बाद आपका उपाय कंप्लीट हो जाता है। इसके बाद आपको कुछ भी नहीं करना है, बस आपको इंतजार करना है। जो भी सामने वाला व्यक्ति है वह कुछ ही समय पश्चात खुद आपसे संपर्क करेगा। जो बात नहीं कर रहा था वह आपसे बात करने का प्रयास करेगा और आपका रिश्ता पहले की तरह मधुर हो जाएगा। बस आपको सच्ची श्रद्धा और पूरे विश्वास के साथ उपाय करना है, आपको इसका बहुत ही अच्छा लाभ मिलेगा। तो मित्रों, उम्मीद करते हैं वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। आज की वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलते हैं किसी नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।